Hello friends, welcome to our channel stock engineers. So guys, जैसा कि आपने टाइटल में पढ़ ही लिया होगा कि आज हम बात करने वाले हैं पिरामिडिंग की एंड Trailing Stoploss की। काफ़ी लोग अभी जो मार्केट अच्छी चल रही है या फिर काफ़ी ज़्यादा स्टॉक चल रहे हैं तो लोगों का क्वेश्चन होता है कि हम Trailing Stoploss कैसे करें, एग्जिट कहाँ कर लें, राइड कैसे करें। तो एक मैंने बेसिक एजेंडा बनाया हुआ है अपना, उसमें काफ़ी चीज़ें ऐड होती हैं, बट मैं सब कुछ तो ऐसे वीडियो में नहीं एक्सप्लेन कर सकता आपको कि क्या-क्या सिनेरियोज आते हैं अलग-अलग डिफरेंट। लेकिन फिर भी मैंने जो खुद के लिए अभी मैंने खुद राइड किए हैं, मेरी खुद की जो मैंने ट्रेड्स किए हैं, अब कोई रिकमेंड नहीं है और किसी में हो सकता है मैं एग्जिट कर चुका हूँ, किसी में नहीं। तो अगेन इसमें से किसी को भी आप कोई भी ऐसा ना हो कि कल ट्रेड लेने की सोचो या ट्रेड लेने के लिए कोई एंट्री पॉइंट नहीं है। बट ये मैंने खुद राइड किए हैं, खुद मैंने इनमें Trailing Stoploss लगाया है या फिर इनमें पिरामिडिंग की है, तो मैं उन्हीं एग्जांपल्स को मैंने निकाला है। ये रिसेंट मैंने किया है तो मैं उनको एज एग्जांपल लेके चलूंगा। तो कैसे किया और क्या-क्या मेरे माइंड में चल रहा था, कैसे कैसे मैंने सोच के किया, तो वो मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले एग्जांपल लेते हैं हम इंजीनियर इंडिया का। तो इंजीनियर इंडिया जब मैं देखता हूँ मंथली या वीकली चार्ट पे, तो मुझे ये दिखता है कि एक रेंज बन रही है और जो रेंज का मुझे पता चला कि यहाँ पर one touch two touch support है, बट मैं सपोर्ट पे बाय नहीं करूंगा। मुझे चाहिए कि हायर हाइज बन रहा है या नहीं, या फिर एक कोई अपना रिवर्सल पैटर्न ब्रेक कर रहा है या नहीं। तो मंथली पे जो कि नहीं दिख रहा। अब चलते हैं वापस डेली पे। तो आपको समझ आ गया कि वहां पे रेंज है, इसलिए मैंने वो आपको मंथली चार्ट दिखाया। तो मंथली चार्ट पे आपने अब ये देखा, यहाँ पर रेंज बनी, ये एक रेंज बनी और ये ब्रेकआउट हुआ, राइट। तो जैसे ही ब्रेकआउट हुआ तो हमें क्या दिख रहा है, यहाँ पर एक ब्रेकआउट दिख रहा है, राइट। 85, 84 के आसपास आपको एक ब्रेकआउट दिख रहा है। तो सबसे पहला मन में क्या आएगा आपके कि यहाँ पे stop loss क्या रखें। <clears throat> जब ये थोड़ा सा अगर आप यहाँ पर देखोगे इस चार्ट को, जब आप एंट्री कर रहे हो तो ये काफी छोटा stop loss होगा एज कंपेयर टू इस, इसकी मूव। अगर आप देखोगे इसकी मूव क्या है, 7-8% की, तो नॉर्मल है, 7 8 10%, आप 6% 7%, तो इतना छोटा stop loss क्या होगा आपको थोड़ा सा दिक्कत दे सकता है। अगर आपने यहाँ पे एंट्री की जैसे 84 पे, एग्जैक्ट पिन पॉइंट पर अगर आपने एंट्री की, मैंने 84 पे एंट्री की थी इसलिए मैं अपना बता रहा हूँ। तो 84 पे अगर हमने एंट्री की, उसका शायद डिविडेंड हुआ है तो एडजस्ट हो गया होगा थोड़ा बहुत चार्ट। तो अब ये पॉसिबल नहीं है, थोड़ा सा ये बहुत ज़्यादा क्लोज हो जाएगा। तो मैं सबसे पहले क्या देखूंगा, एक यहाँ पर लेवल है कुछ आसपास, और मैं अगर इस लेवल के आसपास से कोई लाइन ड्रॉ करता हूँ तो यहाँ पर भी एज अगर रिटेस्ट भी करके ऊपर जाता है तो भी एक मेरा प्रॉपर stop loss बन सकता है। तो इवन यहाँ ना रख के मैं इस अगर पॉइंट पे एंट्री कर रहा हूँ तो मैं इसको stop loss रखकर 80 को, यानी 84 रुपए का हमारा stop loss, और फिर मैं चलने दूंगा। तो सबसे पहले एक कैंडल आई, उसके बाद कोई वीकनेस नहीं आई, छोटी छोटी एक रेंज बनी। तो रेंज मेरी सबसे पहली चीज क्या है, अगर रेंज का ब्रेकआउट हो रहा है तो मैं Trailing Stoploss ले सकता हूँ, उससे पहले नहीं। तो ये मेरी रेंज बनी और यहाँ पर ब्रेकआउट दिख रहा है, राइट। यहाँ पर जब मुझे ब्रेकआउट दिख रहा है तो मैं थोड़ा सा मार्क करता चला जाऊंगा। तो मैं कोशिश करूंगा, सबसे पहली चीज मेरे मन में ये होनी चाहिए कि मुझे इसको राइड करना है, यस। क्या मैं इसको राइड करने वाला हूँ, यस। क्या इसको मैं पोजिशनल रखने वाला हूँ या स्विंग, ये मुझे पता होना चाहिए। क्योंकि स्विंग रख रहा हूँ तो मैं थोड़ा वीकनेस आएगी तो मैं कोशिश करूंगा 50% बुक कर लूँ, रेसिस्टेंस देख के मैं हो सकता है 50% बुक कर कर लूँ। लेकिन अगर मुझे पहले से ही मेरे माइंड में है कि इसको मेरे को और राइड करना है, इसको मुझे पोजिशनल राइड करना है, तो मैं क्या कोशिश करूंगा उसको जल्दी राइड ना करके प्रॉपर एक stop loss तक तो एटलीस्ट आने दूं, इवन वो वीकनेस वहां पे आ रही हो तो मैं उसको थोड़ा सा बफर दूंगा, इन द सेंस थोड़ा सा प्रॉपर एक ये नहीं कि यहाँ से टूटा चलो यहाँ पर इसको एक stop loss रख लेते हैं, मैं पूरी रेंज का यहाँ पर एक मैं stop loss लगा लूंगा। तो ये मैं मार्क कर देता हूँ इस तरह से मैग्नेट ऑफ करके, तो ये मेरा trailing stop loss बन गया। ये रेंज बनी है, रेंज ब्रेकआउट हुआ, कोई दिक्कत नहीं है। अब ये ही stop loss है आपका, जब ये बन रहा है, ये कैंडल बन रही है, तो आप यहाँ पर भी इसको कर सकते हो, क्योंकि देखो रेंज से जब नीचे अगर वीक हो रहा होगा तो इतने डिफरेंस में कोई फर्क नहीं पड़ेगा, वीकनेस आपको दिख जाएगी कि हाँ भाई आपको एग्जिट कर लेना चाहिए। रेंज बनी, रेंज बनी, फिर छोटी छोटी, यानी आपको दिख रहा हो एक हायर हाइज भी बन रही है लेकिन रेंज टाइप चल रहा है, फिर ये ब्रेकआउट हुआ, तो मैंने बोला जैसे रेंज का ब्रेकआउट के बाद ही मैं उसको शिफ्ट करता हूँ, तो मेरा फिर क्या हो गया, trailing stop loss ये हो गया, ठीक है। चला, अभी उसके बाद वापस नीचे आया, कोई मतलब नहीं है stop loss हिट होने का। सेकंड टाइम फिर टच हुआ, तो सेकंड टाइम टच हुआ तो उसके बाद मुझे क्या समझ आया कि अगर यहाँ से रिवर्स हो रहा है तो ये दो टाइम तो यहाँ पे सस्टेन कर रहा है, इसका मतलब ये भी एक इस कैंडल के आसपास ये भी जल्दी, यानी पहले हम थोड़ा लेट Trailing stop loss रख रहे थे, अभी हमें समझ आया दो बार भी टच हुआ है। पहले क्या हो रहा था, रेंज बन रही थी और फिर ऊपर चल रहा था, अब इसने एक छोटा सा स्विंग टाइप बनाया, डबल स्विंग टाइप बना, तो मैं इसको आराम से यहाँ पर एक Trailing stop loss रख सकता हूँ, जो कि मैंने रखे, ये मैं खुद अपनी ही बता रहा हूँ जो मैंने खुद इसको राइड किया है। उसके बाद चला, कोई इसमें Trailing stop loss नहीं मिला। अब जबरदस्ती नहीं है कि Trailing stop loss मिलेगा तभी हम उसको बनाते रहेंगे, यानी बस कोई भी मिला। अगर कई बार ऐसा भी हो सकता है कि लंबा आपका स्ट्रेच हो जाए, अब अगर Trailing stop loss नहीं मिल रहा तो बैठे रहो, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि एटलीस्ट तो आप प्रॉफिट में ही जा रहे हो, ऐसा तो नहीं है डाउन साइड जा रहे हो तो आपको सोचना हो कि मुझे क्या है, ऊपर जा रहा है थोड़ा रिलैक्स करो, जाने दो जाने दो जाने दो। इस कैंडल पे आपको समझ आया कि ये ऐसे बना फिर और ऊपर जा रहा है, तो मैं इसको Trailing stop loss मान सकता हूँ। चला, अब इस तीन कैंडल के बाद ये दो डोजी और ये, तो इसके पॉइंट ऑफ व्यू में कैसे माने कि इतनी बड़ी कैंडल है, ना ही इसमें ऐसे कोई रेंज बनी ना ही रेड कैंडल बनी। यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, मैं यूज कर लूंगा फिबोनाची। तो मेरे को पता है कि गोल्डन रेशियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो गोल्डन रेशियो अगर जब तक नहीं टूट रही तो वो मेरा क्या हो जाएगा, जब मेरे पास कोई लेवल ही नहीं बचा, कुछ मेरे पास ऐसा आ, मतलब तरीका नहीं बचा जहां पर मैं अगर ऐसे चलता हुआ है, सडनली चल रहा है, तो मेरे पास क्या है, स्विंग लोज नहीं है, तो मैं कैसे Trailing stop loss रखूं, कोई रेंज नहीं है तो मैं कैसे Trail stop loss रखूं, तो मैं ऐसे रख लिया। अब उसके बाद यहाँ पर आया नीचे, वापस ऊपर गया, तो यहाँ पर मुझे एक चीज और नोटिस की कि ऑब्वियसली स्लो हो गया, but one is this low, एक हायर लो बना, एक अब बनेगा नहीं बनेगा पता नहीं, लेकिन मेरे पास क्या है, दो स्विंग है और ये ऊपर जा रहा है, तो मैं इन दोनों स्विंग के आसपास फिर से एक Trailing stop loss, जो आप रेड लाइन मेरी देख भी रहे हो, ड्रॉ कर पहले से ही ड्रॉ है, तो ये मेरा एक Trailing stop loss हो गया, ये वाला स्विंग, और अभी ये चल रहा है, चलता है तो ठीक है, नहीं तो Trailing stop loss है। तो इस तरह से हमने राइड किया। अब पिरामिडिंग की बात करते हैं, तो जब भी आप हमें दिखता है कि कोई ऐसी स्ट्रेंथ आ रही है, जैसे कि यहाँ पर है कि इसने डबल टच किया और ये छोटा सा स्विंग है, इसको ब्रेक कर रहा है, तो इस पॉइंट पे हम क्या कर सकते हैं और ऐड कर सकते हैं। ये ऊपर गया, ये ऊपर गया, इस पॉइंट पे हम क्या कर सकते हैं और ऐड कर सकते हैं।
रेंज बन रही है, रेंज के बीच में कहीं ऐड नहीं करेंगे, चल रहा है चल रहा है चल रहा है, थोड़ा सा कई बार बड़ा ज्यादा हो जाता है कि यहाँ पर आ गया प्राइस और आप बाय करना चाहते हो तो कर सकते हो, लेकिन stop loss क्योंकि कोस्ट से तो आप ऊपर उसको पिरामिडिंग कर रहे हो। अब ये मत सोचो कि एवरेज ज्यादा हो गई तो आप क्या करेंगे क्या नहीं, एवरेज ऊपर चली जाएगी। तो जितना आप ऐड कर रहे हो उसमें फिर प्रॉफिट भी तो ऐड हो रहा है, जो पुराना था उसमें तो टोटली प्रॉफिट है, और आपने यहाँ पे कुछ ऐड किया इस पॉइंट पे या इस पॉइंट पे कहीं पे ऐड किया, मान लो यहाँ पर कहीं ऐड किया और यहाँ प्राइस चला गया, तो जो क्वांटिटी आपने बाय की है उसका तो प्रॉफिट मिल ही रहा है ना आपको। ये मत सोचो कि मेरे को एवरेज प्राइस ऊपर चली जाएगी, आपको प्रॉफिट से मतलब है या एवरेज प्राइस से। तो इस तरह से हमने इंजीनियरिंग इंडिया किया। तो अब मैं थोड़ा छोटा कर देता हूँ। लुपिन में भी अब आप समझ गए होंगे, एक में मैंने आपको एग्जाम्पल तरीके से समझा दिया, यहाँ पर एंट्री करके ये प्रॉपर stop loss आपको मिल रहा था। ये स्विंग बना, ये बड़ी कैंडल बनी, उसके बाद ये रुका, ये एक trailing stop loss चला चला चला, रेंज बनी ऊपर। अब इसमें हमने बहुत पास पास क्यों trailing stop loss रखे थे, क्योंकि ये कैंडल ही दो दो तीन तीन परसेंट की, एक दो दो तीन तीन चार चार परसेंट की कैंडल बना रहा है, तो इतने छोटे स्विंग्स ही, छोटे स्विंग ही छोटे बनेंगे। ये रेंज बनी, ब्रेकआउट हुआ, ये रेंज आपकी trailing stop loss बनी। फिर ये चार कैंडल, ये रेंज, ये चार, तो मैंने ये trailing stop loss रखा यहाँ पर। फिर ये तीन कैंडल बनी, फिर बड़ी वाली जो कैंडल थी इसकी विक बनी, इसको trailing stop loss बना। अभी आपको लाइन दिख ही रही होगी, डिविडेंड तो नहीं आया, नहीं तो ये देख रहे हो नीचे आया, फिर ऊपर गया, नीचे आया, तो ये समझ आया कि अभी ये स्विंग को सस्टेन करना चाहिए अगर ये हायर हाइज बनाना है तो। जैसे अभी हमने इंजीनियर इंडिया में देखा, तो ये वाला लेवल मैंने थोड़ा सा बफर दिया, ये वाली रेंज अगर सस्टेन करती है तो ये ठीक है, अदरवाइज यहाँ पर हायर हाइज के चांसेस कम है, तो हम फिर वहां पे आगे एक्ट करेंगे। अब इस केस में कैसे करें, इस केस में जो कि हमने यहाँ पर एग्जैक्ट समझ लो हमने यहाँ बाइंग किया, ये हमारा, तो मैं अपना बाइंग वाइंग ऐसे बता नहीं रहा क्योंकि यहाँ पर हम कोई ट्रेड डिस्कस नहीं कर रहे हैं। तो ये मैंने ऐड किया इस पॉइंट पे अगर, तो ये सीधा चला गया। तो क्या करोगे आप, पिरामिडिंग नहीं करोगे। आप पिरामिडिंग इसलिए नहीं करोगे क्योंकि यहाँ से शेक आउट होके यहाँ पर आ रहा है, तो आपको निकलना पड़ेगा सडनली, आपके पास एक बेस नहीं बना है, तो बेस ना बने तो आप पिरामिडिंग मत करो। फिर ये नीचे गया, अभी तक मुझे नहीं पता कि कहाँ रुकेगा कहाँ नहीं। रुकने के बाद अभी तो मेरा trailing stop loss यही है, फिर जब रुक गया, सस्टेन हुआ, फिर ऊपर जा रहा है, फिर यहाँ पर रेंज बना रहा है, तो आप यहाँ रख सकते हो अभी के लिए trailing stop loss के भाई हाँ यहाँ पर आप रख सकते हैं, एक स्विंग की तरह बन गया है। अब सस्टेन करेगा, फिर आपको जाएगा नीचे आए, फिर ऊपर जाए कहीं पे, आपको फिर से ऐड करने का मौका देगा। अभी इसने अभी दिया नहीं है। सोलर इंडस्ट्री में यहाँ पर आपने यहाँ से स्टार्ट किया, ठीक है, ठीक है, यहाँ से स्टार्ट किया आपने, उसके बाद क्या है, बड़ी कैंडल आई, एक छोटी कैंडल आई, फिर ऊपर गया। तो यहाँ पर आपको क्या है, trailing stop loss तो मिल जाएगा, लेकिन अभी पिरामिडिंग का कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा। चल रहा है, चल रहा है, चल रहा है। आप ऐड करना चाहते हैं इस पॉइंट पे इसको trailing stop loss लेके तो मान सकते हैं, क्योंकि ये अब trailing stop loss अच्छा है, डबल डोजी आपका ये बना और ऊपर गया। लेकिन ये बहुत अच्छा एरिया है, देखो one candle, two, three, four, five, five candles आपकी एक रेंज में थी, इसका मतलब एक trailing stop loss मिल गया आपको। इस कैंडल पे हमने पिरामिड किया, तो यहाँ पे जब फोर्टीन अगस्त को हमने पिरामिड किया, पिरामिडिंग करने का मतलब यह है कि चार कैंडल और उसका ब्रेकआउट हो रहा है, यानी रेंज ब्रेकआउट के ऊपर, ऐसे नहीं रैंडम कहीं भी बाय नहीं किया चलो रुक गया तो बाय कर लेते हैं, नहीं। तो ये चला, अब ये चला गया कंटिन्यूसली कंटिन्यूसली, तो मैंने देखा जब यहाँ चला गया है तो हमने लिया इसको Trailing Stoploss के आगे अगर सपोर्ट पे वापस रिटेस्ट करना है तो रिटेस्ट कर लेगा। लेकिन अब ये क्या हुआ है, एक पूरी बड़ी कैंडल बनी जो कि साढ़े छह परसेंट की, तो अब हमने क्या किया कि इसके नीचे हमारा Trailing Stoploss होना चाहिए और अगर हम राइड करना चाहते हैं तो इसको राइड कर सकते हैं। नीचे आएगा तो हमें इतना इतना प्रॉफिट तो छोड़ना पड़ेगा, अदरवाइज हर रेड कैंडल पे अगर हम ये सोचेंगे निकल जाए निकल जाए तो यहाँ तक हम कभी राइड कर ही नहीं पाएंगे। जीएमडीसी सेम एग्जांपल है, मैं इसको स्किप कर देता हूँ, हमारी वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। ये चल रहा है, यहाँ पर अगेन हम कुछ नहीं कर सकते, कोई पिरामिडिंग नहीं, रेड कैंडल आई फिर उसको ब्रेकआउट कर रहा है, जो कि क्या है आपका मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, जो कि आप देखोगे 2006 से आपका ब्रेकआउट है। तो इसको stop loss लेके आप यहाँ पर पिरामिडिंग कर सकते थे इस पॉइंट पे, ठीक है। इसको मेरा पहला stop loss ये था क्योंकि ये मेरा पोजिशनल है, तो यहाँ पर आप पिरामिडिंग यहाँ पर कर सकते थे। फिर चला चला, फिर अब नीचे आएगा, रिटेस्ट क्या आएगा। अभी करंटली सिनेरियो में ये देखो, ये रेड कैंडल बनी, ये विक बनी, इसका मतलब एक तरह से स्विंग बन गया, ये समझ आ रहा है, ये ऐसे स्विंग बना और फिर ऊपर जा रहा है। फिर अब देखते हैं कहाँ जाएगा, हम नेक्स्ट स्विंग का वेट कर रहे हैं। अभी हमारे पास नेक्स्ट स्विंग नहीं है तो हमारा Trailing Stoploss क्या रहेगा, ये इतनी बड़ी मूव हम अभी के लिए खोने के लिए तैयार है, लेकिन खो नहीं रहे हम। ये सोचो हमने Trailing Stoploss लगाया, इसका खो नहीं रहे, अभी हम वेट कर रहे हैं कि कोई ऐसा स्विंग आ जाए फिर ऐसे टूटे तो हम यहाँ रख लेंगे, लेकिन अभी हमारे पास स्विंग नहीं है तो करंटली हमने यहाँ रखा है। और अगर ये ऐसा कुछ मूव करता है, किस तरह की डायरेक्शन देता है, किस तरह की कैंडल बनाता है, एकदम सडनली गिर गया तो हम वो उस टाइम पे डिसाइड करेंगे। लेकिन अभी वो गिरा नहीं है, कुछ स्विंग मिलता है तो हम पिरामिडिंग भी डिसाइड करेंगे कि हमें ऐड करना चाहिए नहीं, और हम यहाँ पर Trailing Stoploss भी डिसाइड करेंगे कि हमें रखना चाहिए या नहीं। एफएसएल बहुत ईजी था इसलिए इसको दिखा देते हैं। देखो सिंपल रेंज के नीचे stop loss ब्रेकआउट, फिर एक रेंज नीचे stop loss और ब्रेकआउट, फिर ये दो कैंडल बड़ी कैंडल, तो बड़ी कैंडल के आराम से नीचे आप Trailing Stoploss रख सकते हो। मैंने थोड़ा और बफर रखा अभी के लिए, और फिर नीचे आएगा, फिर फिर यहाँ पर कहीं स्विंग बना देता है तो फिर उसके नीचे। तो ये तो बड़ा ईजी है, range breakout range breakout, ये ईजी हो जाता है। इसको एग्जांपल को एक इसलिए ले लेते हैं क्योंकि ये फेल हो गया। जैसे कि हमने यहाँ पर एंट्री की इस पॉइंट पे 1054 के आसपास कहीं एंट्री की, ये ट्रेलिंग स्टॉप, ये stop loss लेकर, ठीक है, यहाँ एंट्री की। उसके बाद ये देखो बड़ा अच्छा, यहाँ पर फिर हमने और ऐड किया इस कैंडल में, ये Trailing Stoploss बन गया आपका। फिर उसके बाद ये रेंज बनी, यहाँ पर रेंज बनी चार कैंडल की, फिर ब्रेकआउट हुआ, ये आपका क्या हो गया, Trailing Stoploss हो गया। उसके बाद आप देख रहे हो ये रेंज बन रही है, one touch two touch three touch, तो मुझे एक समझ आया कि यहाँ पर क्या बन रहा है, head and shoulder, head and shoulder breakout. अगर ये मेरा क्या हो गया, trailing stop loss, head and shoulder breakout हुआ तो मैंने क्या किया, एग्जिट। तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ, Trailing Stoploss हिट भी हुआ। सेम हमारा जो हमने यहाँ से ऐसे चल रहा था चल रहा था चल रहा था हमारा ये पोजिशनल IT, तो इसमें देखा बड़ी कैंडल और इसके ऊपर ये लोगों ने जब यहाँ पे न्यूज आई थी कुछ, तो न्यूज की वजह से गिरा, वेट किया, जैसे ही इसको वापस ब्रेक किया, ये हमारा क्या था, Trailing Stoploss, और ये हिट हो गया। तो ये दोनों केस हिट है। तो आप देखो इसने फिर से आपका रेसिस्टेंस को फिर से रिटेस्ट किया, रेसिस्टेंस को फिर से रिटेस्ट किया, तो समझ आ रहा है कि रेसिस्टेंस अब स्ट्रॉन्ग हो रही है। तो इसका मतलब ये जब भी मौका देगा तब हम देखेंगे। लेकिन इस तरह से हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं, ट्रेल करते करते इस तरह से राइड कर सकते हैं। तो आप कैश में ये मत समझो कि हमें छोटा मोटा ट्रेड करना होता है, कैश में भी आप इतने लंबे लंबे राइड कर सकते हो इजीली। और ये हमने प्रॉपर सब कुछ पब्लिक हमने डिस्कस कर लिया और किया पहले भी। तो एटी एटी परसेंट, सेवेंटी परसेंट, ठीक है, तो ये आप राइड कर सकते हो बिना किसी इशू के Trailing stop loss, और उसके साथ आप चालीस परसेंट, पचास परसेंट ये सब राइड कर सकते हो। कोई बड़ी बात नहीं है इसमें, बड़ी बात इन द सेंस मतलब है, लेकिन ऐसा नहीं है कि हो नहीं सकता। मतलब कोई ऐसे सोचे कि इतना कहाँ राइड होता है या कुछ होता है। डेली चार्ट पे पहली चीज मैं बता रहा हूँ, सिर्फ डेली चार्ट पे, वीकली पे तो हमने सुना है, डेली चार्ट पे हम कहाँ पच्चीस तीस परसेंट इतना सडन कोई कहाँ पे मूव कर पाएंगे या फिर हमें फोमो आएगा, तो वो चीजें आप देख सकते हो। यहाँ, यहाँ पर एंट्री one seventy nine, thirty eight, forty, तो फोर्टी फोर्टी थर्टी थर्टी परसेंट आप देख सकते हो कि इतना इतना मूव हम राइड कर सकते हैं आराम से इजीली, जो मैंने आपको एग्जांपल के साथ एक्सप्लेन कर दिया। ठीक है, सत्रह अठारह परसेंट इसमें यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ पर हम वीडियो को एंड करते हैं। आई होप आपको Trailing Stoploss अब समझ आया हो कि Trailing Stoploss के साथ किस तरह से धीरे-धीरे स्टेप वाइज आप राइड कर सकते हो, कैसे कैसे धीरे-धीरे स्टेप वाइज पिरामिडिंग। पिरामिडिंग जल्दी करने की जरूरत नहीं है, पहले ही क्वांटिटी एक सही से लेके चलो। अगर पिरामिडिंग नहीं भी करोगे तो भी चलेगा, लेकिन Trailing Stoploss मैंडेटरी है अगर आप राइड करना चाहते हो। और तैयार रहो कि प्रॉफिट को आपको मिस भी करना पड़ेगा थोड़ा बहुत अगर आप राइड करना चाहते हो। तो गाइज यहाँ पर इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, बेल आइकन जरूर प्रेस करो। यहाँ पर इस वीडियो को मैं एंड करता हूँ। Thank you.